Secrets of millionaire mind के author, millionaire mind intensive seminar के होस्ट T Harv eker से मैंने पांच public speaking लेसन सीखे हैं। बिकॉज मैं public speaking सीख रहा हूँ तो ये पांच लेसन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और लास्ट वाला टिप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेलकम बैक दोस्तों, हंड्रेड डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के उनतालीसवें दिन में आपका स्वागत है। Lesson number one, don't focus on yourself, focus on your audience. मतलब जब भी आप कभी बोलने जा रहे हो कहीं पे भी, तो आप खुद पे फोकस मत करो, अपने ऑडियंस पे फोकस करो। ज़्यादातर लोग फोकस करते हैं अपने आप पे कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, मैं कैसा दिख रहा हूँ, मेरा स्पीच अच्छा होगा या नहीं। तो ये सब फोकस करेंगे तो आप नर्वस हो जाएंगे। तो instead of focus on yourself, focus on your audience. मतलब अपने ऑडियंस पर फोकस करो कि आज की ऑडियंस कैसी है, वो क्या सुनना चाहती है, उनका मूड कैसा है, उनका मिजाज कैसा है। तो आप ऑडियंस पे फोकस करोगे तो आप नर्वस नहीं होगे और अच्छे से स्पीच डिलीवर कर पाओगे। और टिप नंबर दूसरा, speak about something you are passionate about. मतलब कि ऐसी चीज़ें बोलो जो आपको बोलना अच्छा लगता है, जिस पर आपका पैशन है, जिस पर आपका कमांड है, जिस पर आपकी मास्टरी है। आप ऐसे फील्ड के टॉपिक को मत चुनो जिस पर आपकी कमांड नहीं है, आप बोल नहीं सकते। आप अगर वो उस टॉपिक को चुन लोगे तो आप नर्वस हो जाओगे और आप बोल नहीं पाओगे। अगर जिस टॉपिक पर आपकी कमांड है तो आप उस टॉपिक पर बोलोगे तो आप कॉन्फिडेंट होगे और अच्छे से अपना स्पीच डिलीवर कर पाओगे। टिप नंबर तीसरा, प्रैक्टिस। ओह, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आप अच्छे से स्पीच डिलीवर नहीं कर पाओगे। दुनिया के किसी भी चीज़ में अगर आप प्रैक्टिस छोड़ दोगे तो आप फिर उसमें मास्टरी हासिल नहीं कर पाओगे। तो T Harv eker बोलते हैं कि practice, go to the front of mirror and see your biggest critic. मतलब आईने के सामने जाओ और प्रैक्टिस करो और अपने आप के, आपका जो सबसे बड़ा क्रिटिक है, मतलब कि आप खुद उसको देखो। क्योंकि जब आप बोलते हो तो आपका सबसे बड़ा क्रिटिक आप खुद होते हो कि मैंने ये पार्ट अच्छे से डिलीवर किया या नहीं, मैंने ये अच्छे से बोला या नहीं। तो आप जब खुद का क्रिटिक बनते हो तब आप और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करते हो। टिप नंबर चौथा, test your material to the real world. मतलब आपके पास जो भी मटेरियल है बोलने के लिए, जो भी स्पीच है लिखा हुआ, उसको रियल वर्ल्ड में टेस्ट करो आप। सबसे पहले एक छोटी सी ऑडियंस के पास टेस्ट करो और जिसके पास जो आपके जान पहचाने लोग हैं उनके पास टेस्ट करो। उसके बाद आपको जहाँ बोलना है वहाँ जाकर बोलो। तो सबसे पहले आपको टेस्ट करना चाहिए अपना मटेरियल। और पांचवा tip, don't memorise your whole content. अपना पूरा कंटेंट को आप मेमोराइज मत करें। बुलेट पॉइंट्स आप बनाएं और उसको शुरुआत वाले कुछ पॉइंट याद रखें। अगर आप कॉन्फिडेंट होंगे तो आपके जो टॉक होगा वो आप अच्छे से डिलीवर कर पाएंगे। बहुत सारे लोग अक्सर करते हैं कि अपना पूरा कंटेंट मेमोराइज कर लेते हैं और स्टेज पर जाने के बाद उनका कॉन्फिडेंस टूट जाता है और वो भूल जाते हैं। So don't memorise your content. और जो टिप की मैं बात कर रहा था, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप, वो टिप ये है कि जब भी आप कभी बोलने जाओ, कभी स्पीच डिलीवर करने जाओ, तो अपने माइंड में एक क्वेश्चन ज़रूर रखो कि मैं लोगों की कैसे हेल्प कर सकता हूँ, how can I help people. मतलब मैं जो ये बोलने जा रहा हूँ, मैं ये स्पीच डिलीवर करने जा रहा हूँ, मैं इससे लोगों की कैसे मदद कर सकता हूँ। तो जब ये इंटेंशन आप अपने माइंड में रखोगे, अपने दिल में रखोगे कि लोगों की भलाई करने के लिए मैं बोल रहा हूँ, तब आप अच्छे से स्पीच डिलीवर कर पाओगे और आपका स्पीच अच्छा होगा, क्योंकि आपका इंटेंशन ही मायने रखता है। आप कैसे इंटेंशन से बोलते हो, आपका इंटेंशन अच्छा होगा तो लोग आपको पकड़ लेंगे कि हाँ इनका इंटेंशन अच्छा है। अगर आपका इंटेंशन बुरा होगा तो फिर उसमें भी आपको पता चल जाता है। तो ये रहे पांच इंपॉर्टेंट टिप्स public speaking के। तो इनमें से आपका फेवरेट कौन सा है कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और ये वीडियो उन लोगों के साथ शेयर करें जो public speaking सीखना चाहते हैं और पब्लिक स्पीकर बनना चाहते हैं। That's all from my side. Video को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू सो मच।